बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री श्रीदेवी भले ही आज इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन आज भी उनके फैंस की वह पहली पसंद है। श्रीदेवी ने अपनी करियर में कई हिट फिल्में दी थी और इन्हीं हिट फिल्मों में से एक थी एक्ट्रेस की साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई फिल्म gumraah। एक्ट्रेस ने इस फिल्म में बॉलीवुड actor sanjay dutt साहब के साथ पहली बार नजर आई थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि श्रीदेवी ने gumraah के बाद संजय दत्त साहब के साथ कभी भी किसी फिल्म में काम नहीं किया। और himmat wala film की शूटिंग के दौरान ऐसा कुछ हो गया था कि श्रीदेवी ने एक्टर के साथ काम न करने की कसम खा ली थी। और साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई महेश भट्ट की फिल्म gumraah ने खूब सफलता कमाई और इस फिल्म में पहली बार संजय साहब के साथ श्रीदेवी नजर आई थी। लेकिन एक घटना के कारण दोनों फिर कभी बड़े पर्दे पर साथ दिखाई नहीं दिए। बात उस समय की है जब श्रीदेवी फिल्म himmat wala की शूटिंग कर रही थी और एक्ट्रेस उस समय तक फिल्म इंडस्ट्री में ऊंचा मुकाम बना चुकी थी।
और
और संजय दत्त साहब ने फिल्म रॉकी की सफलता के बाद नया स्टारडम देखा था और संजय दत्त साहब उस समय श्रीदेवी के बहुत बड़े फैन थे। उन्हें उनके दोस्तों ने बताया कि श्रीदेवी की फिल्म himmat wala की शूटिंग मुंबई में हो रही थी और फिर क्या था, संजू पहुंच गए श्रीदेवी से मिलने और उनकी फिल्म के सेट पर पहुंच गए। और संजय दत्त साहब himmat wala के सेट पर नशे में धुत पहुंचे थे और जब उन्हें सेट पर एक्ट्रेस नहीं मिली तो उन्होंने श्रीदेवी को ढूंढना शुरू कर दिया। और कहते हैं कि संजय दत्त साहब एक एक करके होटल के सारे रूम ढूंढने लगे और इसके बाद वह अचानक श्रीदेवी के कमरे में घुस गए। संजय दत्त साहब को नशे में देखकर श्रीदेवी दंग रह गई। तभी नशे में संजय दत्त साहब की आंखें पूरी तरह लाल हो गई और संजय दत्त साहब को देखकर श्रीदेवी डर गई। और इसके बाद श्रीदेवी ने तुरंत फ़ोन किया और फिर किसी तरह संजय दत्त साहब को वहां से निकाल दिया। और श्रीदेवी के करीबी बताते हैं कि इस घटना के बाद एक्ट्रेस ने संजय दत्त साहब के साथ काम न करने की कसम खा ली थी, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश उन्हें संजय दत्त साहब के साथ फिल्म ज़मीन करनी पड़ी। कहा जाता है कि एक्ट्रेस ने यह फिल्म इस शर्त के साथ की थी कि इसमें संजय दत्त साहब और उनका एक भी सीन साथ में नहीं होगा। इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म gumraah से तो एक्ट्रेस ने संजय दत्त साहब को बाहर कराने की भी कोशिश की थी, पर एक्ट्रेस सफल नहीं हो पाई और मजबूरी में एक्ट्रेस को संजय दत्त साहब के साथ काम करना पड़ा। और आप लोगों को पता ही है gumraah फिल्म काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। तो दोस्तों आप लोगों को ये किस्सा जो है वो कैसा लगा एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।